दोस्तों, इरिथ्रोपोइटिन नाम करके अपनी बॉडी में एक हार्मोन होता है जो किडनी से सीक्रेट होता है और अपनी बॉडी में आरबीसी मतलब रेड ब्लड सेल्स के फॉर्मेशन के लिए हेल्पफुल रहता है। दोस्तों, इस वीडियो में अपन बात करने वाले हैं आयरन सुक्रोज के बारे में। वेल हाय एवरीवन, मैं Akash kumawat और आज अपन बात करेंगे आयरन सुक्रोज के यूजेज, उसके साइड इफेक्ट्स और उसके कॉन्ट्रा इंडिकेशंस के बारे में। तो दोस्तों, आयरन सुक्रोज को समझने से पहले एक छोटा सा कंसेप्ट है, उसको समझना जरूरी है। अपनी बॉडी में रेड ब्लड सेल्स होती है जिसे आरबीसी बोलते हैं। इसके अंदर हीमोग्लोबिन प्रेजेंट होता है और जितना ज़्यादा हीमोग्लोबिन होगा उतना ही ज़्यादा आरबीसी होगा, मतलब उतनी ही ज़्यादा अपने बॉडी में खून होगा। तो दोस्तों, ये जो हीमोग्लोबिन होता है ये दो पार्ट से मिलके बना होता है, एक तो हीम होता है और एक ग्लोबिन होता है, जिसमें हीम का मतलब आयरन होता है, आयरन ही बोलते हैं हीम को, और ग्लोबिन एक प्रोटीन होता है। तो दोस्तों, ये जो हीम जो होता है इसको आयरन बोलते हैं। तो अपनी बॉडी में जब कभी भी आयरन की कमी होगी तो हीमोग्लोबिन नहीं बन पाएगा, और हीमोग्लोबिन नहीं बनेगा तो आरबीसी भी नहीं बनेगी, और ऐसे करके अपनी बॉडी में खून की कमी आ जाएगी, आरबीसी की कमी आ जाएगी। तो इसीलिए नॉर्मल ब्लड लेवल रखने के लिए, नॉर्मल हीमोग्लोबिन रखने के लिए अपने को बाहर से आयरन दिया जाता है। बाहर से मतलब इंट्रावेनस रूट से आयरन लगाया जाता है, जिसका नाम होता है आयरन सुक्रोज। तो इसीलिए अपन आयरन सुक्रोज को काम में लेते हैं ताकि अगर आयरन की वजह से जो एनीमिया आता है उसको अपन बोलते हैं iron deficiency anemia. तो इस एनीमिया से बचने के लिए अपन आयरन लगाते हैं बाहर से, जिसे आयरन सुक्रोज बोलते हैं। दोस्तों, ये आयरन जो होता है ये नॉर्मली iron sucrose जो होता है ये नॉर्मली प्रेग्नेंट स्टेट में लगाया जाता है, या फिर उनके लगाया जाता है जिसके iron deficiency anemia होती है, या फिर किसके क्रोनिक किडनी फेलियर हुआ हो, या फिर किडनी फेल हुई हुई हो, उनके आयरन सुक्रोज के इंजेक्शन ज़्यादा लगते हैं। तो इसीलिए इसको काम में लिया जाता है ताकि अपनी बॉडी में ब्लड की कमी ना हो। कुछ कंडीशंस ऐसी हो जाती है कभी कभी इसके साइड इफेक्ट्स आ जाते हैं आयरन के, जिसमें इंक्लूडेड रहता है जैसे चेस्ट पेन, कोई बंदा है जो आयरन सुक्रोज का ले रहा है, इंजेक्शन ले रहे हैं, तो उसके साइड इफेक्ट्स जो आएंगे उसमें इंक्लूडेड है जैसे चेस्ट पेन हो सकता है, उसके ब्लड डिवीजन हो सकता है, या फिर टायर्डनेस भी हो सकता है, डिजीनेस, चक्कर भी आ सकते हैं। तो इनको लेके इतना घबराना नहीं है, ये एज यूजल अपने आप ठीक हो जाते हैं, तो इसीलिए। और कुछ कॉन्ट्रा इंडिकेशंस होते हैं, कुछ कॉन्ट्रा इंडिकेशंस मतलब कि उन पेशेंट को बिल्कुल भी नहीं देनी चाहिए। तो अगर किसी के भी ये आयरन सुक्रोज का जो इंजेक्शन है वो कॉन्ट्रा इंडिकेटेड रहे तो उसको बिल्कुल भी आयरन सुक्रोज के इंजेक्शन नहीं लेने चाहिए। दोस्तों, ये जो आयरन सुक्रोज का इंजेक्शन है ये हमेशा डॉक्टर की परामर्श से ही लें, डॉक्टर से कंसल्टेशन से ही लें, अपने आप से कभी भी ना लें कि भाई मेरा हीमोग्लोबिन कम आ रहा है तो मैं आयरन सुक्रोज के इंजेक्शन ले लेता हूँ तो नॉर्मल आ जाएगा। नहीं नहीं, ऐसा कभी भी ना करें, क्योंकि ये लाइफ थ्रेटनिंग इफेक्ट भी कर सकता है आपकी बॉडी में। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको थोड़ी भी इन्फॉर्मेटिव लगी हो, थोड़ी भी नॉलेजेबल लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड कमेंट जरूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.